मुरदबाद मंदल के तीन दिवसी दोरे पर आई उत्तर पिदेश की राजेपाल आनंदी बेन पटेल दूसरे दिन मुरदबाद जनपत पहुची पर दाबाद में राजेपाल आनंदी बेन पटेल लेक जिला एक उत्पात पदेश्णी का देरेक्शन किया और पीतल कारीग pigर और नेरयातों को की तारिफ की साथी इस पीतल कारीगरों से उत्पात तेयार होने की प्रकरिया को भी समझा उसके बाद राज़ेपाल किसी पशिक्ष्ण केंद्र में जेविक खेती अपनाने वाले रगतिक शील क्रेशकों से बेटकर क्रेशकों से जेविक खेती को बड़ावा देनी के लिए कहा इसके पशात राजेपाल तेहसील सदर पहुची जहां उन्होंने पोधर उपन करने के साथ तेहसील में चल रहे समाधान दिवस में पहुचकर पीडियतों की फर्यास सुनी पीडियतों को दिया दिलानी के लिए आश्वाशन दिया इसके बाद महीलाओं को आत्मी निर्भर मनने हितु राज्टे ग्रामिन आजीवी का मिशन के अंतरगत ग्राम पंचातों से गटित स्वेम सहयता समों की महीलाओं से बेटकर चेक सोपे वही मन से बोलते हुए उन्हो की सरकारों को सबसे पहला ध्यान आंगानवाडी पर होना चाहिए इस दुरान अधिकारी द्वारा दी जा रही इस मर्ति चिन को लेटने से इंकार करते हुए उस कीमत की किताब देने को कहा अर मुझे लगता है यहमारे जब छोटे छोटे गरीब परिवार के बिछले लोगों का जो गच्चे उस पर जागा से ज्यादा ध्यान रखने की आवशकता है प्राइमरी एटिवेशन से भी जादा ध्यान आगर्वारी में रखने की आवशकता है ज्यांकि वहां से ही बच्चे प्राइमरी एटिवेशन में जाते हैं में ध्यान देते हैं, पॉलेजों में ध्यान देते हैं, करोड़ो रूपिया ग्रांट देते हैं इनिवर्शितियां को, लेकिन जब आगरवाडी आती है, तो आगरवाडी को मौहतिक कम दिलता है, जरूरी है, मौहतिक जरूरी है, आगरवाडी पही कम देती है, और इसी बस् सबसे पहला ध्यान उस पर होना चाहिए आकलवाडी पर होना चाहिए और समाज को इसके साथ जोड़ना चाहिए